सो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि दोस्तों अगर आप PhonePe के यूजर्स हैं तो दोस्तों आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट ओपन होकर के आ चुका है। तो दोस्तों अगर आप PhonePe यूज करते हैं तो दोस्तों आपको तीन से चार सेटिंग आपको करना पड़ेगा अपने फ़ोन में हर हाल में। अगर दोस्तों आप नहीं करेंगे तो आपका नुकसान हो जाएगा। तो दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं कि चार सेटिंग्स क्या है, आपको कैसे इनेबल करना पड़ेगा। सो दोस्तों अगर आप नए यूजर्स हैं, पुराने यूजर्स हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपके इस वीडियो को एंड तक आपको स्टेप बाय स्टेप देखना पड़ेगा। दोस्तों हम आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप लाइव करके बताने वाले हैं कि दोस्तों आपके phone pe एप्लीकेशन में कौन सा सेटिंग है जो आपको यहाँ पे आपको करना पड़ेगा, तब दोस्तों आपको जो phone pe एप्लीकेशन है सिक्योर रहने वाला है। तो दोस्तों अगर आपको नहीं पता है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इस वीडियो को एंड तक आपको स्टेप बाय स्टेप देखना पड़ेगा, स्टेप बाय स्टेप वॉच करना पड़ेगा और आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए दोस्तों हम आपको सब कुछ लाइव करके बताते हैं, लाइव करके दिखाते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, सो दोस्तों अगर आप नए यूजर्स हैं, दोस्तों पुराने यूजर्स हैं, तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, दोस्तों पे कह रहा है PhonePe खाते को सुरक्षित रखने के लिए ये तरीके अपनाए जा सकते हैं। सो दोस्तों सबसे पहला जो तरीका है दोस्तों यहाँ पे अपने phone pe लॉगिन की जानकारी किसी के साथ शेयर ना करें। सो दोस्तों अगर आप phone pe यूज करते हैं तो दोस्तों अगर आप किसी के साथ अपना लॉगिन यहाँ पे जानकारी किसी के साथ शेयर करेंगे, दोस्तों अपना मोबाइल नंबर बताएंगे, अगर अपना लॉगिन किसी किसी दूसरे के फ़ोन में लॉगिन करेंगे तो दोस्तों आपका इससे नुकसान हो सकता है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपना लॉगिन जानकारी किसी के पास आपको शेयर नहीं करना है, तब दोस्तों आप सेफ रहेंगे, अन्यथा आप सेफ नहीं रहेंगे। तो चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं अब दूसरा यहाँ पे क्या सेटिंग्स है। सो फाइनली दोस्तों यहाँ पे दूसरा जो सेटिंग है यहाँ पे अपने ओटीपी किसी के साथ शेयर ना करें। सो दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे जब अपने यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल करके अपना phone pe अकाउंट क्रिएट करते हैं, बनाते हैं, तो दोस्तों आप ओटीपी की मदद से आप इसमें सक्सेसफुली लॉगिन हो जाते हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपने ओटीपी को आपको किसी के साथ आपको शेयर नहीं करना पड़ेगा। सो दोस्तों अगर आप किसी के साथ अपने ओटीपी को शेयर करेंगे तो दोस्तों आपके बैंक से आपका पैसा भी यहाँ पे चोरी भी हो सकता है, आपके बैंक से आपका पैसा भी कट सकता है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आप PhonePe यूजर्स हैं, पुराने जो यूजर्स हैं, नए यूजर्स हैं, तो अपने ओटीपी को आपको अपने किसी फ्रेंड के पास, किसी के पास आपको शेयर नहीं करना है। और तीसरा जो यहाँ पे दोस्तों कह रहा है, यहाँ पे अतिरिक्त सुरक्षा के लिए PhonePe app लॉक यहाँ पे सुविधा इस्तेमाल करें। तो दोस्तों अगर आप PhonePe यूज करते हैं तो आप उस पर अपना फेस लॉक, पैटर्न लॉक, जो भी लॉक है अपने लॉक को आप वहाँ पे लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों PhonePe एप्लीकेशन में फीचर्स आता है यहाँ पे लॉक लगाने का। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि PhonePe एप्लीकेशन में आप कैसे यहाँ पे लॉक लगाएंगे। तो आपको सिंपली इस तरीके से PhonePe एप्लीकेशन को ओपन करना, आपको प्रोफाइल पे क्लिक करना, प्रोफाइल पे जैसे क्लिक कर देंगे तो आपको नीचे आना है। यहाँ पे दोस्तों आपको स्क्रीन लॉक का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे यहाँ पे दोस्तों आप अपना स्क्रीन लॉक लगा सकते हैं। अगर दोस्तों आप यहाँ पे पासवर्ड सेट करना चाह रहे हैं तो आपको इस पर क्लिक करके अपने पासवर्ड को भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हमसे क्या करेंगे, अपने पासवर्ड को हम बाद में सेट कर लेंगे। अगर अपने phone pe एप्लीकेशन को सिक्योर रखना चाह रहे हैं तो आपको अपना पासकोड यहाँ पे पासवर्ड आपको सेट करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं अगला सेटिंग्स क्या है। तो इस तरीके से आपको फिर से ओपन करना, ओपन करने के बाद में उसमें कह रहा है यहाँ पे चौथा सेटिंग है दोस्तों यहाँ पे पैसा भेजने के अनुरोध से जुड़ी धोखाधड़ी से बचने के लिए भुगतान करने से पहले यहाँ पे आविष्कार करें विकल्प चुने। और यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, सो दोस्तों अगर आपका कोई भी फ्रेंड या दोस्तों कोई भी नोटिफिकेशन आपके पास भेजता है कि आपके पास एक नोटिफिकेशन इस तरीके से गया, जैसे दोस्तों अपने फ़ोन पे एप्लीकेशन को इस तरीके से ओपन करेंगे तो आपको सबसे ऊपर यहाँ पे एक नोटिफिकेशन का आइकन यहाँ पे मिलेगा। तो दोस्तों अगर आपका कोई फ्रेंड या कोई भी बंदा आपके पास कॉल कर रहा है कि हम आपके नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए, यहाँ पे आपको अमाउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर इस तरीके से बोल रहा है तो दोस्तों यहाँ पे नोटिफिकेशन में अगर पैसा शो रहा है तो आपको पेमेंट नहीं करना है। तो दोस्तों आपका पैसा दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा, तो आपको पेमेंट नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों आपको सिक्योर एकदम रहना पड़ेगा। सो दोस्तों आप मोबाइल नंबर डाल के पेमेंट कर सकते हैं, बट दोस्तों सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन चेक करना। अगर दोस्तों नोटिफिकेशन के थ्रू कोई पेमेंट करने के लिए कह रहा है तो आपको पेमेंट नहीं करना है, इससे दोस्तों आपका नुकसान होगा और किसी का नहीं, केवल आप ही का नुकसान होगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं पांचवा यहाँ पे सेटिंग्स क्या है। सो दोस्तों पांचवा सेटिंग्स यहाँ पे है अनुरोध करने वाले व्यक्ति को ब्लॉक करें। सो दोस्तों अगर आपके पास कोई भी बंदा नोटिफिकेशन भेजता है कि मेरे अकाउंट में इतना पैसा ट्रांसफर कर दीजिए या इतना पैसा भेज दीजिए, तो दोस्तों आपको तुरंत उसको आपको ब्लॉक कर देना है। तो दोस्तों आप उसको जब ब्लॉक कर देंगे तो आपके पास बार बार मैसेज नहीं करेगा। तो दोस्तों अगर आप PhonePe के यूजर्स हैं तो आपको यहाँ पे जितने भी यहाँ पे स्टेप दिए गए हैं तो दोस्तों आपको ध्यानपूर्वक इन स्टेप को आपको यहाँ पे सही तरीके से फॉलो करना पड़ेगा, तभी दोस्तों आप अपने फ़ोन पे को आप सिक्योर कर पाएंगे। पहला जो दोस्तों यहाँ पे सेटिंग्स है, अपने फ़ोन पे लॉगिन जानकारी किसी के साथ शेयर ना करें, आपको किसी के साथ आपको शेयर नहीं करना, अपना ओटीपी किसी के साथ शेयर ना करें। दोस्तों आपको अपने ओटीपी को किसी के साथ आपको शेयर नहीं करना। तो यहाँ पे दोस्तों तीसरा क्या है, अपना ओटीपी किसी के साथ शेयर ना करें, अपना यहाँ पे PhonePe पासवर्ड को नियमित रूप से बदलें, अपने PhonePe पासवर्ड को हमेशा बदलें। दोस्तों आपको हमेशा बदलना पड़ेगा। यहाँ पे अतिरिक्त सुरक्षा के लिए PhonePe app लॉक सुविधा का इस्तेमाल करें। सो दोस्तों अगर आप दो दो सिक्योरिटी यहाँ पर लगाना चाह रहे हैं तो अपने ऐप लॉक के भी लगाइए, अपने सिक्योरिटी लॉक के भी लगाइए। और यहाँ पे चौथा जो कह रहा है दोस्तों, पैसा भेजने के अनुरोध से जुड़ी धोखाधड़ी से बचने के लिए भुगतान करने से पहले आविष्कार यहाँ पे करें, विकल्प चुने। सो दोस्तों सबसे पहले आपको सब कुछ चेक करना अच्छे तरीके से, तभी आपको पेमेंट करना है। अनुरोध अनुरोध करने वाले व्यक्ति को ब्लॉक करें। सो दोस्तों जो भी बंदा अनुरोध कर रहा है तो आपको उसको ब्लॉक करना पड़ेगा। और दोस्तों पे कह रहा है PhonePe का इस्तेमाल करते समय उपकर्ताओं को बैंक बैंक विवरण, आईएफएससी कोड जैसी कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी समझने कर समझ करने की आवश्यकता नहीं होती है। PhonePe SBI, HDFC bank, यहाँ पे एक्सिस बैंक, यहाँ पे इस तरीके से आदि बैंक, तीस बैंक उपलब्ध हैं। सो दोस्तों आपको समझ में आ गया कि दोस्तों अगर आप PhonePe एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो दोस्तों आपको इतनी सेटिंग आपके अपने PhonePe एप्लीकेशन में आपको रखना पड़ेगा, तभी दोस्तों आपको जो PhonePe एप्लीकेशन है सेफ रहेगा, अन्यथा दोस्तों आपको जो PhonePe एप्लीकेशन है सेफ नहीं रहेगा। तो दोस्तों हम आपको जो भी सेटिंग्स आपको बता दिए, सो दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, अपने फ़ोन पे एप्लीकेशन को इस तरीके से आपको सिक्योर रखना पड़ेगा। तो दोस्तों यही सब सेटिंग आपको अपने फ़ोन पे एप्लीकेशन में करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।